Hi guys, welcome back to mood and food. और आज हम आपके लिए लेके आए हैं वैलेंटाइन स्पेशल रेसिपी जिसका नाम है chocolate bounty bar. Bounty chocolate सभी को बहुत पसंद होती है, बच्चे से लेके बड़े तक। ये बेसिकली नारियल का बनता है। इसमें अंदर का फिलिंग जो होता है, जो अंदर की इसकी बार होती है, वो नारियल की बनती है और इसके ऊपर चॉकलेट की कोटिंग होती है। ये परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। और इस वैलेंटाइन, अपने वैलेंटाइन को चॉकलेट बाउंटी बार खिला के इम्प्रेस करिए। तो आइए बनाते हैं ये बहुत ही आसान सी रेसिपी। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसमें पड़े सारे इंग्रेडिएंट्स की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बाउंटी बार बनाने के लिए हम सबसे पहले एक नॉनस्टिक पैन ले लेंगे और उसमें हम डालेंगे डेढ़ कप फुल cream दूध। आप नॉर्मल दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हो। दूध डालने के बाद हम इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप चीनी। चीनी को हम दूध में अच्छे से गल जाने देंगे। आप चीनी की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा बढ़ा घटा भी सकते हो, पर ये मेजरमेंट परफेक्ट है। तो चीनी को हम दूध में अच्छे से घुल जाने देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे दो कप dessicated coconut, मतलब नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा डाल के हम इसे अच्छे से दूध में मिक्स कर देंगे और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप malai. दूध में जो malai पड़ती है वही malai हमने इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो जो अमूल cream मिलता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप malai या cream नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो आप तीन से चार चम्मच मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसे स्लो से मीडियम आंच पे तब तक पकाएंगे जब तक इसमें से दूध पूरा एवेपरेट ना हो जाए, मतलब पूरा इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। पाँच से सात मिनट में इसका दूध एकदम अच्छे से एवेपरेट हो जाएगा। अगर इस टाइम पे हम इसमें एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर डाल दें और फिर इसे इसके लड्डू बना लें तो फिर ये हमारे नारियल के लड्डू तैयार हो जाएंगे। बट यहाँ पे हम बाउंटी बार बना रहे हैं तो हम इलायची पाउडर नहीं डालेंगे। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे जिससे हम इसका बार बना सकें। बस इसे अब हम गैस से हटा के रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देंगे। नारियल का मिक्सचर अब अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसमें से हम एक नींबू के आकार का मिक्सचर अपने हाथ में लेंगे और उसे एक रेक्टेंगल बार का शेप दे देंगे। जैसे चॉकलेट बार्स आते हैं, जैसे फाइव स्टार आती है और बाउंटी बार्स आते हैं, वैसा ही शेप हम इसे दे देंगे। और ये देखिए हमने इसे शेप दे दिया है। ऐसे ही हम सारे मिक्सचर के बार बना के रख लेंगे एक प्लेट में और फिर हम इसे फ्रिज में कम से कम एक से डेढ़ या फिर जब तक ये थोड़ा सा सॉलिड ना हो जाए तब तक हम इसे फ्रिज में रेस्ट करने देंगे। एक घंटे बाद अब हम चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। यहाँ पे हमने एक बोल लिया है, उसमें हम चॉकलेट के पीसेस करके डाल देंगे, मतलब चॉकलेट के टुकड़े करके डाल देंगे। ये milk chocolate है, आपको यहाँ पे डेयरी milk chocolate या फिर अमूल का चॉकलेट जो भी आता है उसका milk chocolate लेना है। डार्क चॉकलेट नहीं, कंपाउंड चॉकलेट नहीं, आप यहाँ पे milk chocolate लोगे। यहाँ पे हमने 300 ग्राम चॉकलेट लिया है। अब हम एक बर्तन में पानी को गर्म कर लेंगे और इसे जो हमने बोल में चॉकलेट तोड़ के रखा है वो हम उसके ऊपर रख देंगे और चॉकलेट को पिघलाएंगे। चॉकलेट को हमेशा ऐसे ही डबल बॉयलर तरीके से ही पिघलाया जाता है। अगर आप इसे डायरेक्ट पिघलाओगे या डायरेक्ट गैस पे रख के इसे पिघलाओगे तो ये जल जाएगा। चॉकलेट को हम लगातार चलाते हुए पिघलाएंगे। आप चॉकलेट के पीसेस थोड़े छोटे रखिए जिससे वो जल्दी पिघल जाए और जैसे ये पिघल जाएंगे आप इसे पानी से हटा के नीचे रख दीजिए। हमारा चॉकलेट अब पिघल चुका है। अब हम अपने coconut bar को इसमें डिप करेंगे। हम एक coconut bar को लेंगे और उसे चॉकलेट में अच्छे तरीके से डिप कर देंगे जिससे वो अच्छे से चॉकलेट से कोट हो जाए। इसीलिए हमें coconut bar को फ्रिज में रख के इसे सॉलिड करना पड़ा था क्योंकि चॉकलेट जो पिघलाया है हमने वो गर्म होता है। अगर हम इसे नॉर्मल जो हमने जैसे ही coconut bar बनाया था उसको वैसे ही तुरंत अगर हम चॉकलेट में डिप कर देते तो वो पिघल जाता। तो इसे हमें अच्छे से कोट करके फिर निकाल के एक प्लेट में रख देना है। प्लेट में हमने बटर पेपर लगा रखा है। आपके पास अगर बटर पेपर ना हो तो आप एल्युमिनियम शीट भी लगा सकते हैं, पर इसको लगाना ज़रूरी है, नहीं तो बाद में इसे निकालने में थोड़ा मुश्किल होगा। आप चॉकलेट में डिप करने के बाद बार को जैसे ही निकालते हैं वैसे ही आप एक बटर नाइफ़ ले लीजिए और बाउंटी बार पे आप तीन निशान बनाएंगे। ये बाउंटी बार का एक पहचान है, मतलब उसमें तीन निशान लगे होते हैं। अगर आप चाहें तो इसे लगाएं, नहीं तो ये ऐसे भी बहुत सुंदर दिखेंगे। हम सारे बाउंटी बार्स को ऐसे ही तैयार कर लेंगे। फिर हम इसे फ्रिज में रख के कम से कम डेढ़ से दो घंटे या जब तक ये थोड़े सॉलिड ना हो जाए तब तक हम इसे फ्रिज में रेस्ट करने के लिए रख देंगे। और ये देखिए, दो घंटे रेस्ट करने के बाद ये अच्छे से अब सॉलिड हो चुके हैं। ये बिल्कुल रेडी हैं खाने के लिए। है ना ये बहुत ही आसान सी रेसिपी। इस रेसिपी को इस वैलेंटाइन अपने लव वंस के लिए ज़रूर बनाइए। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.